नमस्कार, आप देख रहे हैं look media. देश के लगभग हर विद्यार्थी की ये ख्वाहिश होती है कि वो एक दिन आईएएस अधिकारी बनकर देश की सेवा करे, लेकिन आईएएस बनना कितना मुश्किल है और इसकी प्रक्रिया कितनी जटिल है, इसको जानने के लिए आज हम बात करेंगे झांसी के जिलाधिकारी आंध्रा वामसी जी। आंध्रा वामसी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शुरू से शुरुआत करते हैं। आप आंध्र प्रदेश के प्रकाशम जिले से हैं। 13 अगस्त 1985 को आपका जन्म हुआ। उसके बाद बचपन की यात्रा कैसी रही आपकी, शुरुआती जीवन कैसा रहा?
तो first 6 years when till 6th class, that is till 1996, मैं अपने नानी के गांव में था। मैं अपना 6th class तक पूरी कर दिया पढ़ाई। Then my mom got transferred. My mom and dad being employees, both of them got transferred to the headquarters, district headquarters. तो वहाँ पे हमने 7th, 8th, 9th और 10th हमने पूरा कर लिया। Say by 2000 I have done my 10th class. After that I shifted to Vijayawada for my plus 1 plus 2, plus 1 plus 2 2002 तक हमने पूरी कर ली। 2002 से फिर हम 2006 तक अपना इंजीनियरिंग है, 4 साल हैदराबाद में जो हमारा स्टेट यूनिवर्सिटी है JNTU, वहाँ पे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में पूरी कर लिया। And that's my academics.
पहली बार आईएएस बनने की परिकल्पना कब आपने सोचा कि आईएएस बनना है?
Maybe around 2004 when all the classmates of mine were thinking about their future. कुछ लोगों को MBA करना है, कुछ लोगों को पोस्ट ग्रेजुएशन में MTech करना है, कुछ लोगों को they want to settle abroad. तो being a software engineer, majority of us settle abroad. तो इसीलिए I have also tried for GRE preparations, but तो पता चला कि then during the course of placements हमको ये लगा कि एक्सेंचर में प्लेस होने के टाइम पे ही I have taken a decision that let us get into civil services because of the age factor. I have given the exam in 2007.
तो तैयारी कहाँ से शुरू की, कैसे तैयारी शुरू की आपने?
तैयारी तो हैदराबाद से ही किया था। The first semester of my third year I have devoted to NCERTs. I was doing the things parallel to the engineering course that is available over there. Then the second semester of third year I have done my public administration basics. Then fourth year first semester anthropology and fourth year second semester current affairs. उसके बाद एक साल हमें मिला था पूरा रिवीजन करने के लिए, तो I have left the job, I didn't join that, and उसके बाद पूरा रिवीजन कर लिया। And 7 was my first attempt which I got into income tax, IRS income tax.
Accenture की जॉब में आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बहुत अच्छी कमाई कर रहे थे, फिर वहां से आईएएस की तैयारी का रिस्क लेना, शिफ्ट करना, ये decision.
Let me be fair to the topic. My dad and my mom were always interested for me to push into the civil services, and it was my dad's dream also to get into civil services. So they were guiding me much behind the scenes and they have given me all the support throughout the 2 years of preparation which I've done. तो 2 साल की जो तैयारियों में पेरेंट्स का तो बहुत विशेष योगदान रहा था और हमारे रिलेटिव्स का भी बहुत योगदान रहा, क्योंकि परिवार में भी 2-4 ऑफिसर्स थे जो अच्छे पोजीशन में थे, तो फिर उनकी प्रेरणा से भी उन लोगों को भी लगता है हमारे बच्चों को भी बना दे। और all said and done, personal interest भी था कि ऑफिसर बनने के लिए।
तो आपके पिता कैशियर होने के साथ साथ एक एनजीओ एक्टिविस्ट भी थे, तो उनका कितना रोल रहता है जीवन में आपके पास?
Daily exposure to the societal things. लगता है आपने तो पूरा होमवर्क करके आया था और इसीलिए उनकी जो सोसाइटल एक्सपोजर है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी होता है मेजर इश्यूज, उसके संबंध में हमेशा हमें जानकारी मिलता था और उससे एक एक्सपोजर और एक स्पेक्ट्रम भी हमारा बढ़ जाता है कि कैसे हमें सिचुएशन को टैकल करना।
सर, जो एस्पिरेंट्स आज की डेट में तैयारी कर रहे हैं वो एक चीज़ बहुत पूछते हैं कि क्वांटिटेटिव स्टडी होनी चाहिए या क्वालिटेटिव स्टडी, आप क्या प्रेफर करते हैं? आप क्या?
I prefer qualitative study, I prefer study. ये आप एग्ज़ाम के लिए ना पढ़े, ये पूरे जीवन काल की पढ़ाई है, आपको हर दिन तैयारी करना पड़ता है। तो नए नए चीज़ें सामने आ जाती है एडमिनिस्ट्रेशन में और नए नए चैलेंजेस भी सामने आ जाती हैं और नए नए चीज़ें हैं, तो फिर आपको प्रतिदिन प्रति घंटे सीखना पड़ेगा।
आपको
तो ये जो सीखने की जो आदत है कभी ना भूल जाए बस।
ये मैंने आपका देखा था आपके 2010 के IAS के इंटरव्यू में, जहां आपसे प्लानिंग कमीशन से लेके टैक्सेशन से लेके केजी बेसिन से लेके हर चीज़ पे सवाल पूछे गए, आपने बहुत अच्छे सबके जवाब दिए थे।
That was actually 2008 में जब इनकम टैक्स सर्विस में सेलेक्ट हुआ था, I worked in that department for 3.5 years. तो उसी टाइम पे ये जो भी है उस एरिया से संबंधित जितने भी इश्यूज है उसके संबंध में जानकारी ले रहा था। I was working in Vijayawada at that point of time and it was a very good, good exposure that I got from that place. So I have given the same inputs whatever they have asked.
तो आपका लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय शासन अकेडमी जिसे लबासना कहा जाता है, वहाँ का आपका अनुभव कैसा रहा आपको?
It's a good, I mean, all said and done, I was trained in NADD first, then I have trained in LBSNAA again. So it's a good exposure, developing a lot of relations over there and getting exposed to the basic tenets of administration. और मल्टीपल सब्जेक्ट्स पे आपको मल्टीपल एक्सपोजर्स मिलता है, so you should keep working hard. और वहाँ पे फिजिकल एक्टिविटी पे भी ज़्यादा जोर है, तो इस पर भी फोकस रहते हैं।
और आपने जब कैडर चुनने की बारी आई तो क्योंकि हिंदी आपकी पहली भाषा नहीं है, उसके बाद ऑप्शंस दिए होंगे आपने।
कैडर हमने नहीं चुना था, कैडर हमको दिया जाता है कि it is based upon the performance over there और it is based upon the roster allocation over there. Cadre हमको अलॉट किया जाता है। तो हिंदी तो मेरी मातृभाषा नहीं थी, मतलब तेलुगु में हमारी पढ़ाई हुई, लेकिन हाँ दक्षिण भारत से होने के बावजूद आंध्रा में I have access to the Hindi medium till my 10th class. जो 10वीं कक्षा तक हम लोग हिंदी में पढ़े लिखे थे, तो हिंदी भाषा पढ़ना, हिंदी भाषा समझना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन बोलचाल बेसिक इश्यू थी, लेकिन अब तो वो भी पूरी हो गए।
बिल्कुल, आपके नाम को भी लेकर बहुत कंफ्यूजन रहता है, कई लोग आपको आंध्र प्रदेश वाले आंध्रा ही बोल देते हैं और Andhra वहां से।
हाँ, it's basically Andra Vamsi. Andra is my surname and Vamsi is my full name.
Okay sir, एक जिलाधिकारी के तौर पे, सीडीओ के तौर पे बहुत सारे प्रतिनिधियों से मिलना पड़ता होगा, पॉलिटिकल प्रेशर को कैसे टैकल करते हैं?
I say that it's more or less a feedback than being a pressure.
Okay,
आपको जनप्रतिनिधि से मिलना बहुत ज़रूरी है और जनता से मिलना बहुत ज़रूरी है, ताकि एग्जैक्टली आपको पता चल जाएगा कि फीडबैक क्या है। तो why don't you take it another way that people are coming to give you feedback and you have to redress their grievance. जिस कुर्सी पे बैठे हैं, अगर वो दोनों काम अगर हमने नहीं किया, वो फीडबैक नहीं लिया, then हमें उस कुर्सी पर बैठने का कोई अर्थ नहीं है। So let us take it as a feedback mechanism, and if there are mistakes from our end, we have to correct, and if there are some loopholes from our end, we have to rectify, and also if there are something that is really required to re-engineer with respect to the policy or whatever, that we have to accept it and we have to convey to the right channel or to the right place. And it's more or less a feedback mechanism that you have to interact more and more, then only you can understand the requirements of the public for the effective delivery of goods and services.
आपके जवाब में बता दिया कि कैसे टैकल करते होंगे, लेकिन इसके अलावा इतने सारे काम होते हैं जिलाधिकारी के तौर पे, फैमिली को कितना टाइम दे पाते हैं? फैमिली प्रेशर भी तो उसको कैसे टैकल करते हैं?
Okay, right. That I will leave it to my spouse because she is taking care of the kids very well.
तो झांसी में आपको लगभग 1 साल से ज़्यादा हो गए हैं, अनुभव कैसा रहा झांसी में आपका अभी तक?
हाँ, it's a nice place, nice people, nice environment to work. यहाँ पे कुछ भी हम कहे काम तुरंत हो जाता है और कंप्लायंस रेट बहुत हाई है and not so much litigations here. And उसके बाद डेवलपमेंट ओरिएंटेड है, because जो भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हम लोग यहाँ पे कंसीव करते हैं उसको धरातल पे लाने में बहुत समय नहीं लगता है और पब्लिक सपोर्ट ज़्यादा है।
एक हमने कहीं पढ़ा था कि साल 2020 में आपको देश के शीर्ष 12 अधिकारियों में चुना गया, जिन्हें नॉमिनेट किया गया था improving service delivery and addressing public grievances के अवार्ड के लिए।
हाँ, ये thanks to Jhansi.
Okay, last question, Jhansi smart city बन रही है, ट्रैफिक लाइट्स लग रहे हैं, सेंसर्स लग रहे हैं, डिजिटल बोर्ड्स लग रहे हैं, लेकिन अभी भी देखा जाता है कि लोग नियम नहीं फॉलो करते, तो आप झांसी के लोगों की माइंडसेट को कैसे चेंज करेंगे उसके लिए?
I personally feel that the city had really come up very well. और आपको अगर देखा जाए, आपकी जो यूनिवर्सिटी से लेके एलाइट चौराहा तक, एलाइट से लेके बीकेडी तक, बीकेडी से चित्रा चौराहा और रेलवे स्टेशन तक, और इस तरफ एलाइट से लेके हंसराज स्कूल तक, और जो सदर मार्केट एरिया है उसको देख लीजिए। मतलब town planning was very well, is very well and it's going on very well. और इवन किले के अगर पुराने शहर पे भी जाएं तो वहाँ पे भी सड़कों की स्थिति बहुत अच्छी है। हाँ, ये तो है कि किले के पीछे जो भी है एक कंजेस्टेड जगह है, उसको तो हमें अब शहर से तो बाहर आना भी शुरू कर लिया था और हाईवे के एडजॉइनिंग एरिया पे तो टाउनशिप्स भी डेवलप हो चुके थे। लगभग 48 टाउनशिप्स हैं यहाँ पे, प्राइवेट कॉलोनीज हैं। All said and done, it's an IEC campaign जो हमें उस पर बटन दबाना पड़ता है, क्रमेपी वो सारी चीज़ अपने आप ही हो जाएगा। Maybe within the next 6 months you can see a lot of changes because they got used to traffic signal system through ICCC right now.
Andra जी, हमारा लास्ट सेगमेंट है, हम आपके एक रैपिड फायर क्वेश्चंस, जस्ट 5 questions.
ये
Favourite hobby?
Photography and travelling.
Film?
Pardon?
Favourite film?
Favourite film, there are so many films, multiple films हैं।
Just one.
मतलब ये अब तो फिर आपको पूछना पड़ेगा कौन सी भाषा में कौन सा फिल्म।
वो वाली फिल्म आपको याद है जिसके बारे में आप इंटरव्यू में भूल गए थे, श्याम बेनेगल की?
नहीं, that's okay. <laughs> But after that I have seen lot of films.
Favourite Favourite book?
Right? Favorite book, I can say How to Be Good. हमारे
अभी आप कौन सी पढ़ रहे हैं लास्ट? अभी अगर कोई बुक पढ़ रहे हैं आपको?
Now I'm reading more about COVID management books.
Favourite bureaucrat?
Sri Sridharan sir, Seshan sir, and yes, many more people in the league.
TN Seshan.
I mean,
और हालांकि जिलाधिकारी के तौर पर आपको आराम करने की फुर्सत नहीं मिलती, लेकिन जब आराम करते हैं तब क्या करते हैं? फेवरेट टाइम पास जिसे हम कहते हैं अपनी हमारी लैंग्वेज में।
I just surf online.
Okay, तो बिल्कुल।
I just surf online, and if there is a new thing that has to be learned, it will be learned.
तो ऐसे बच्चे जो यूपीएससी की तैयारी करें, जो एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे Look Media के माध्यम से?
If you set your goal, I mean, UPSC is not only the goal, मतलब कोई भी हो आपकी प्लानिंग परफेक्ट होना चाहिए और आपकी आइडिया क्लियर होना चाहिए और आपका गोल भी क्लियर होना चाहिए। And whatever you want to become that also should be clear. आपकी जो पाथ है वो भी क्लियर होना चाहिए। हमें ये बनना है तो फिर तो खूब मेहनत करिए and do a SWOT analysis of yourself, strength, weakness, opportunities and threats. हर आदमी का कुछ स्ट्रेंथ्स भी हैं, कुछ वीकनेस भी हैं, कुछ अपॉर्चुनिटीज भी हैं, कुछ थ्रेट्स भी हैं, and nobody will have all the things put together. So analyze yourself and then and make your goal and then move ahead and achieve the goal, but don't ever leave the entire thing midway.
हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो ये है हमारे साथ झांसी के जिलाधिकारी डॉक्टर श्री आंध्रा वामसी, जिन्होंने हमारे हर सवाल का बहुत बेबाकी से जवाब दिया। देश दुनिया की ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए Look Media.